आपका स्वागत है इस वीडियो के अंदर हम आपको नागमनी का रियल रहसे बताने वाले हैं क्या नागमनी सच में होती है क्या इसका कोई अस्तित्व है और विज्ञान इसके समझ में क्या कहता है आपने नागमनी के बारे में किताबों के अंदर टेवी सीरियलों के अंदर अब सब जगह आपने देखा और पढ़ा होगा कि एक नागमनी होती है जिसके लिए लोग लड़ते हैं और उसको हासिल करना चाहते हैं और फिर महंगे दावों पर बेचना चाहते हैं प्राचिन गरंधों के अंदर भी नागमणी का उलेक मिलता है वरत सहीता के अंदर नागमणी के बारे में लिखा हुआ है और ये कहा गया है कि जिस इंसान के पास नागमणी होती है वे सब कुछ हासिल कर लेता है उसके पास किसी भी चीज की कमी नहीं रहती और इसी वज़त से वेगैनिक भी नागमणी पर रिसर्च कर लेवे लगे हुए है नागमणी का रहस्य जानने के लिए ये पूरा वीडियो देखिए तो दोस्तों नागमणी पर कई सारी रिसर्च हुए है हम इस वीडियो के अंदर उन रिसर्च शोंग के बारे में भी जिकर करेंगे जिसे हमें यह पता चलेगा कि क्या वास्ता में नागमणी होती है या नहीं होती या यह सब कुछ जूट है दोस्तों नागमणी के बारे में कहा जाता है कि नागमणी काफी चमकदार होती है और उसकी चमक काफी तीज होती है मतलब एक लाइट की बलव की तरह तीज होती है और सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि जो नाग होते हैं वो नागमणी का यूज क्यों करते हैं तो दोस्तों पुराणिक मानेताउं के अम सार नागों के जो हुड होता है उनका सार जो होता ए उन पर वे मनी रहती है उर उस मनी की मदद से वे कीडे मकोडे मतलब जो भी जानवर वो कहते हैं उसको अपने पास एक्ट-रित करते हैं और फिर उनको वो खा जाते हैं ऐसा माना जाता है और वे से अगर देखा जाए तो नागमणी बहुत दूरलट चीज होती है अभी तक वेगैनिक रिशर्च के अंदर नागमणी का कोई सपूत नहीं मिला है लेकिन फिर भी अगर एक रिशर्च की बात करें तो जो नागमणी है वो कोब्रा सरक के सरक के उपर होती है या एक जिसको हम सनेक स्टॉन कह सकते हैं वो कोब्रा सांप जो होता है उसके सरक के उपर होता है और ये स्टॉन अलग-अलग परकार का होता है जैसे काला भी हो सकता है या फिर चमकदार भी हो सकता है और कुछ केशों में इस जो स्ट स्टोन होता है इसके उपर लाइट मतलब जैसे नागमनी के उपर लाइट होती है उसी तरह इस स्टोन के उपर भी मतलब लाइट चमकती है या स्टोन चमकता है ऐसा रिसर्च के अंदर पर मानित हुआ है यह जो स्टोन है आपको ँंलाइन भी मिल जाएंगे मतलब यह जो नागराज के स्टोन होते हैं वह उनलाइन में जाएंगे आप इनको ओनलाइन क्रीद भी सकते हैं तो अलग-अलग कलर के अंदर आप golden डियुह भी मिल जाएंगे हालांकि यह कहना मुस्किल है कि यह जो स्टॉन है वो असली नागमणी है या नहीं लेकिन मैंने ओनलाइन पढ़ा कि इन जो स्टॉन होते हैं इनका जोती से महत्वे ज्यादा होता है इन स्टॉनों का अलग अलग वहां पर नाम दिया हुआ था और फिर उनके जोती से उप्योग भी दिये हुए थे जैसे इन स्टॉन का यूज करने से मतलब किसे में गहे में शांती आती है या फिर मतलब और भी कई सारे फाइदे जो ह यहां आपको नहीं बता सकता यह विगयनिकों की माने तो यह जो स्टोन होता है वो हर कोब्रा सांप के वुड़ पर नहीं होता मैं कुछ स्पेशल सांप होते हैं जो काफी या तो बुड़े हो चुके होते हैं और उनके सर पर यह सांप होता है कई बार जो काल बीली होते हैं पाई को पकड़ते हैं और उनके सरसे यह स्टॉन गर लेते हैं और उनको बेज़ देते हैं नागमनी की रूप में दोस्तों मैं आपको बता दू कि असली जो नागमनी होती है उसके क्या खास पास होती है उसका पता कैसे चलता है तो झाना तो इसके लिए Dep trust होते हैं एक जो पहला होता है वो होता है फ्लावर टेस्ट और दूसरा होता है वाटर टेस्ट के अंदर क्या होता है कि जब असली नागमनी को किसी मतलब जो फूल होते हैं उनके पास ले जाया जाता है तो फूल खिल जाते हैं और वाटर टेस्ट के अंदर क्या होता है कि नागमनी को यह भी दावा किया गया था कि असली नागमणी एक विक्ति को मिली थी हालां कि मुझे उस विक्ति का नाम याद नहीं है लेकिन कुछ जो स्टोरी याद है वो मैं आपको बता दीता हूँ एक रिसर्च पेपर के अनुसार इधर मद्य परदेश के तरफ एक विक्ति था जिसक से उसका जो बिजनेस कास्तर है वो उंचा उठ गया और मतलब हर तरफ से वो विक्ति जो प्रॉग्रेस करने लगा लेकिन सबसे बड़ी बात यह हुई कि नागमणी घर आने के पाथ उसके घर में चारो तरफ सांप सांप निकलने लगे जिससे उसके घरवाले बिलकुल ब बुरी तरह डर गया ओ उसको वापस एक चीव मंदिर के अंतर चड़ा करा गया और यह से ही उसने नागवनी कुछ सीव मंदिर के अंतर चड़ाया तो उसका जो बिजनस पास्ता थया उसकी जो प्रॉडुग्रेस है वह बूर्धिन के ठाब हुए आलंकि यह कि इस्टोरी ह है मैं ये खुद नहीं चालता लेकिन मैंने ये पड़ा है था एक अंग्रीजी रिशास्थ